कर्नाटक का मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान कल यानी मंगलवार को किया जा सकता है। congress ऑब्जर्वर्स सुशील कुमार शिंदे, दीपक बाबरिया और भंवर जितेंद्र सिंह आज दिल्ली वापस पहुंचे। कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि ऑब्जर्वर्स रात तक अपनी रिपोर्ट पार्टी अध्यक्ष MallikarjunKharge को सौंपेंगे, बाकी लोगों से भी राय ली जाएगी। उधर पार्टी हाईकमान ने सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार को दिल्ली बुलाया है। सिद्धारमैया दिल्ली पहुंच चुके हैं, डी के शिवकुमार भी दिल्ली के लिए निकलने वाले हैं। दिल्ली निकलने से पहले उन्होंने कहा कि वो सिंगल मैन मेजॉरिटी है। कर्नाटक में मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर खींचतान के बीच कांग्रेस के सामने एक नई मांग उठ खड़ी हुई है। सुन्नी उलेमा बोर्ड के नेताओं ने मांग की है कि कर्नाटक का डिप्टी सी एम मुस्लिम समुदाय से होना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पांच मुसलमान विधायकों को अच्छे पोर्टफोलियो के साथ मंत्री बनाया जाए। इसमें गृह, राजस्व, स्वास्थ्य और दूसरे विभाग होने चाहिए। वक्फ बोर्ड के चेयरमैन शाफी सादी ने कहा कि बहत्तर विधानसभाओं में कांग्रेस केवल मुसलमानों की वजह से जीती है। उन्होंने कहा कि एक समुदाय के रूप में उन्होंने कांग्रेस को बहुत कुछ दिया है, अब समय आ गया है कि बदले में कुछ मिले। कांग्रेस अध्यक्ष MallikarjunKharge को मानहानि मामले में पंजाब की संगरूर कोर्ट ने समन भेजा है। कोर्ट ने उन्हें सौ करोड़ रुपए के मानहानि केस में समन जारी किया है। संगरूर की सिविल जज की कोर्ट ने खड़गे को दस जुलाई को कोर्ट में पेश होने के आदेश दिए हैं। खड़गे पर यह कार्रवाई हिंदू सुरक्षा परिषद, बजरंग दल हिंद की पिटिशन के बाद हुई है। पिटिशन में कहा गया है कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव के दौरान MallikarjunKharge ने बजरंग दल की तुलना देश विरोधी ताकतों से की। आरोप है कि बजरंग दल की तुलना सिमी, पी एफ आई और अलकायदा जैसे विरोधी संगठनों के साथ की गई। कांग्रेस नेता SachinPilot की जन संघर्ष यात्रा की समाप्ति पर पायलट ने कहा कि उनके काम करने के तरीके पर, उनकी निष्ठा पर घोर विरोधी भी उंगली नहीं उठा सकते। पायलट ने कहा कि वो किसी पद पर रहें या नहीं रहें, वो राजस्थान की जनता की सेवा अंतिम सांस तक करते रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि वो डरने वाले नहीं हैं। SachinPilot ने कहा कि इसी महीने के आखिर में अगर तीनों मांगे नहीं मानी गई तो युवाओं के लिए भ्रष्टाचार के खिलाफ पूरे प्रदेश में वो आंदोलन करेंगे। देश में नरेंद्र मोदी सरकार के इसी महीने नौ साल पूरे हो रहे हैं। बीजेपी मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने के अवसर पर पूरे देश में विशेष संपर्क अभियान चलाएगी। पीएम नरेंद्र मोदी तीस मई को एक विशाल रैली के साथ इस संपर्क अभियान का शुभारंभ करेंगे। इकतीस मई को पीएम मोदी की रैली होगी। मोदी सरकार के नौ साल पूरे होने पर हर लोकसभा क्षेत्र में विशेष संपर्क अभियान चलाया जाएगा। बीजेपी का यह अभियान तीस मई से तीस जून यानी पूरे एक महीने तक चलेगा। इस खास मौके पर जगह जगह कार्यक्रम होंगे। इसके तहत मोदी सरकार की नीतियों और उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाया जाएगा।
सुप्रीम कोर्ट ने वकीलों के एक संगठन की ओर से उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू पर कार्रवाई की मांग वाली याचिका पर सुनवाई से इनकार कर दिया है। बॉम्बे लॉयर्स एसोसिएशन ने कॉलेजियम को लेकर की गई टिप्पणी के मामले में रिजिजू और धनखड़ के खिलाफ याचिका डाली थी। वकीलों के संगठन ने बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। हाईकोर्ट में वकीलों के संगठन की याचिका को इस आधार पर खारिज कर दिया गया कि यह संविधान के अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत रिट अधिकार क्षेत्र को लागू करने के लिए उपयुक्त मामला नहीं था। जम्मू कश्मीर में टेरर फंडिंग को लेकर एन आई ए ने बड़ी कार्रवाई की है। एन आई ए की टीम ने जम्मू कश्मीर के अलग अलग जगहों पर रेड की है। टीम ने राज्य के बडगाम, शोपियां, पुलवामा, श्रीनगर और अनंतनाग में तेरह स्थानों पर तलाशी अभियान चलाया। ये सारे मामले घाटी में टेरर फंडिंग मामले से जुड़े हुए हैं। इससे पहले एन आई ए ने चार मई को जमात इस्लामी के सदस्यों और समर्थकों के सोलह ठिकानों पर तलाशी ली थी। तलाशी के दौरान कई आपत्तिजनक सामग्री और डिजिटल उपकरण जब्त किए गए।